नमस्कार दोस्तों, तो हम इस वीडियो में देखेंगे एडोब एनिमेट का जो Interface है वो किस टाइप से होता है।
अगर आप भी चाहते हैं इस टाइप का कार्टून बनाना तो आप मेरे यूडमी पे जो है चार कोर्स अपलोड किया हूँ, उसको आप इनरोल कर सकते हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं Animate CC का है। Animate CC में जो है विजुअल इफेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, उसके बाद देखते हैं तो Cartoon Animator 4 का है। उसके बाद जो है इलस्ट्रेटर है, जिसमें कि आप कोई भी बैकग्राउंड या कार्टून को क्रिएट कर सकते हैं। और इस चारों का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ पे कि कूपन कोड भी दिया हुआ है, उसको आप अप्लाई कर सकते हैं।
जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसका जब फर्स्ट लुक होता है, जब आप इंस्टॉल करेंगे और इसको हम ओपन करते हैं तो कुछ इस टाइप से इसका स्क्रीन खुल के आता है। तो यहाँ पे हम जब शुरू में देखते हैं ऊपर यहाँ पे जो है इसका मेनू बार दिया हुआ है, उसके नीचे अगर देखते हैं तो यहाँ पे दो बटन दिया हुआ है, क्रिएट का और ओपन का, और यहाँ पे होम बटन दिया हुआ है। तो क्रिएट जब करते हैं तो कोई भी चीज़ को आप बनाते हैं तो उसको आप क्रिएट कर सकते हैं, और जब कोई फाइल आपको बना हुआ रहता है उसको ओपन करते हैं तो इसकी मदद से करते हैं। उसके बाद आप बीच में देख सकते हैं कुछ इस टाइप का जो इसका स्क्रीन होता है, जिसमें कि आपको यहाँ पे साइज मिल जाता है कुछ, और इसको आप साइज को प्रीसेट भी कर सकते हैं मोड पे जाके, और अपना भी साइज यहाँ पे बना सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो है कुछ ऑप्शन दिया हुआ है, इसको आप यूज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, और अपना तरीके का साइज बनाना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद नीचे अगर देखते हैं जो फाइल आपने काम किए हैं वो रिसेंट फाइल यहाँ पे शो करता है। तो इस टाइप से देखिए हमने काम जो किया है वो यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं, अगर मोर पे क्लिक करते हैं, मोर प्रीसेट पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है एक डायलॉग बॉक्स खुल के आया और यहाँ पे भी बहुत सारा साइज यहाँ पे मिल जाता है। देखिए अभी जो है कैरेक्टर एनिमेटर के लिए, यहाँ पे गेम के लिए, एजुकेशन के लिए, एड्स के लिए, वेब के लिए, एडवांस, तो ये सभी जो साइज आपको डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है इसकी मदद से भी आप कर सकते हैं। और आपको इसका साइज नहीं चाहिए, आपको कुछ अलग से कस्टमाइज साइज चाहिए तो वो भी यहाँ पे जो है साइज अपने तरीके से दे सकते हैं। और यहाँ पे जो आपको देख सकते हैं फ्रेम रेट दिया हुआ है, मैक्सिमम फ्रेम रेट तीस हम रखते हैं, और अगर आप चाहते हैं साठ भी रख सकते हैं। आपका साठ रखते हैं तो आपका सिस्टम जो है बहुत ही हैवी बनता है, इसलिए कोशिश करते हैं कि हम जो है तीस ही रखते हैं। और डिपेंड करता है कि आप अगर मोशन चाहते हैं, जैसे स्लो मोशन बनाना चाहते हैं तो आपका फ्रेम रेट ज़्यादा होना चाहिए, तो अपने हिसाब से इस फ्रेम रेट को घटा बढ़ा भी सकते हैं।
तो इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, क्रिएट करेंगे। तो हमारा साइज जो अभी दिया हुआ है, ये साइज दिया हुआ है और हम अभी साइज लेंगे, हम फुल एच डी का इस पर क्लिक करते हैं, जो फुल एच डी उन्नीस सौ बीस इंटू दस सौ अस्सी, और इस पर हम करते हैं क्लिक। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से इसका जो है कुछ इंटरफेस खुल के आता है। इसमें जो बेसिक चीज़ है, देखिए जब हम यहाँ पे माउस पॉइंटर को ऑन कर रखें, जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे माउस पॉइंटर दिखेगा कि कौन सा बटन को हम क्लिक कर रहे हैं और माउस से हम क्या कर रहे हैं। इसलिए हमने इसके पॉइंटर को ऑन कर दिया, जो कि आपको शॉर्टकट कमांड वहाँ पे दिख जाए। इतना करने के बाद जो पहला शॉर्टकट कमांड है, इस स्क्रीन को हमको जूम आउट करना है। अभी बहुत बड़ा दिख रहा है, हम इसको थोड़ा सा छोटा करना है। छोटा करने क्या करेंगे, कंट्रोल और व्हील को डाउन करेंगे। देखिए व्हील डाउन किए तो ये छोटा हुआ, व्हील अप किए तो ये बड़ा होगा। तो इस टाइप से जो है ये जूम इन और जूम आउट वर्क करता है। यहाँ से भी आप इसको सेट कर सकते हैं। देखिए अभी 64% है और इसको अगर फिट टू विंडो करते हैं तो आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से फिट टू विंडो हो गया। और इसको यहाँ पे 200% 100% करते तो ये बड़ा हो जाता है। तो आपको जो भी सहूलियत होता है उसको आप यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं, मान लीजिए हमारा स्क्रीन जो है बहुत बड़ा है। अभी मान लीजिए मैं कुछ इस पे बना देता हूँ। मान लीजिए ये हो गया, यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पर ये, और ये एक एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ। अब ये 4 पॉइंटर है, हम क्या करते हैं इसको हम 200% कर दिए। अब यहाँ पे कोई भी चीज़ यहाँ पे दिख नहीं रहा है, लेकिन हमारे पास स्क्रीन पर 4 पॉइंट बना हुआ था। तो उसको दिखने के लिए ये स्क्रीन जो है आपको लेफ्ट राइट या ऊपर नीचे करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, स्पेस दबाते हैं, जो कीबोर्ड से बड़ा वाला कीबोर्ड होता है उसमें दबाते हैं और हैंड से आप देखिए कुछ इस टाइप से ड्रैग कर सकते हैं। आप देखिए जो भी देखना चाहते हैं इसको आप लेफ्ट राइट कहीं से भी हाथ की तरह काम करता है। आप देखिए हाथ का सिंबल भी बना हुआ इस टाइप से देख सकते हैं। और यहाँ पे भी देखिए हैंड दिया हुआ है, ये हाथ का भी सेम काम होता है, इसको आप देखिए कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं इसको फिट टू विंडो कर देते हैं। इस टाइप से हमने अभी देखे दो कमांड। दो कमांड क्या था, एक तो आप देखिए यहाँ पे।
इसकी मदद से क्या होता है, हमने जो ये देखे हैं, इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ। Control plus mouse pointer up and down से क्या होगा, ये जो स्क्रीन है छोटा बड़ा होता है। मैंने ये एक देखे और दूसरा हमने देखे, हम स्पेस की और माउस को ड्रैग करते हैं लेफ्ट राइट ऊपर नीचे, तो इससे क्या होगा, आपका जो ये स्क्रीन है लेफ्ट राइट होता है। ठीक है, हमने इतना इसमें अभी हम देखे हैं, इसको हम यहाँ से डिलीट करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कहाँ पे कौन सा पैनल होता है। तो सबसे ऊपर जो है मेनू बार होता है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद हम जो है इस तरफ देखते हैं, अब देखिए ऊपर जो है यहाँ पे मेनू बार है, यहाँ पे मैं कलर चेंज कर देता हूँ। ऊपर देख सकते हैं मेनू बार है यहाँ पर, और ये साइड में जो है यहाँ से लेके यहाँ तक आप देख सकते हैं ये जो है टूल्स है दिया हुआ। उसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक आप देखें इसमें ये एक टाइमलाइन है दिया हुआ यहाँ पे। टाइमलाइन क्योंकि वीडियो बनाने से टाइमलाइन होना बहुत ज़रूरी होता है। और इस तरफ जो है जो भी कुछ बनाएंगे उसका प्रॉपर्टी यहाँ पे दिखता है। तो बेसिकली यहाँ पे हमारे पास चार पैनल है, ऊपर मेनू बार, यहाँ पे टूल बार, नीचे टाइमलाइन और यहाँ पे प्रॉपर्टी बार। ये चार जो पैनल है इसी की मदद से आप हर टाइप के कार्टून को क्रिएट कर सकते हैं और एनिमेशन भी करा सकते हैं। अब बात रहती है कि इस चारों पैनल को हम कैसे यूज करते हैं। यहाँ तो हम टूल है और पूरा डिटेल से दिखाऊंगा कि किस टूल को हम कहाँ पे यूज करते हैं और कैसे एनिमेशन के लिए यूज करते हैं। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे बहुत सारा वर्क किया जाता है, जैसा कि मैं पहले भी बताया हूँ। यहाँ पे एनिमेशन का भी काम होता है, क्रिएट भी करते हैं कोई कैरेक्टर को, बैकग्राउंड का भी एनिमेशन होता है। और हम पहले जो है वेबसाइट जब बनाते हैं तो फ्लैश में ही वेबसाइट बनाया जाता था। फ्लैश ही है, फ्लैश का नाम चेंज करके Animate CC कर दिया गया है। जो वेबसाइट अगर बनाते हैं तो वो जो बटन होता है उस टाइप का भी वर्क किया जाता है यहाँ पे, और वो भी बहुत सारा वर्क होता है। आप इंडस्ट्री में बहुत सारा जॉब उससे भी रिलेटेड कर सकते हैं बटन के द्वारा भी। यहाँ पे ऑप्शन दिया हो, इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए इसके बगल में, सॉरी, यहाँ पे इस बटन पे क्लिक करते हैं। देखिए एक यहाँ से खुल के आता है। यहाँ पे एनिमेटर है, बेसिक है, क्लासिक है। यहाँ पे डबिंग है, डिजाइनर है, डेवलपर है, यहाँ पे स्ट्रेच है, एसेंशियल है और स्मॉल स्क्रीन है। ये सभी का भी वर्क किया जाता है। और यही चीज़ अगर विंडो के अंदर जाते हैं तो भी यहाँ पे वर्क स्पेस है, वही सारा चीज़ यहाँ पे भी मिलता है। इस दोनों का काम सेम ही होता है। तो कैसे करते हैं इस दोनों का काम मैं अभी दिखाता हूँ। बेसिकली क्या होता है, जैसे ये जो चार पैनल है, ये चारों पैनल जो है अलग-अलग हो जाते हैं। अगर मान लीजिए आप इस पर क्लिक करते हैं एनिमेटर पे, आप एनिमेट सिर्फ जो है एनिमेटर है, आपको कार्टून बनाने से कोई मतलब नहीं है, कैरेक्टर कौन बनाया मुझे मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ एनिमेशन करना है। तो उसके लिए आप इस पर क्लिक करते हैं तो आप देखिए इसका जो पैनल है चारों, वो सभी का सभी चेंज हो गया। और यहाँ से आप देख सकते हैं सिर्फ जो है एनिमेशन के लिए हमको यहाँ पे आ गया है। तो आप देख सकते हैं इसका जो कलर पैनल इधर खुल गया, या इसका टूल बार यहाँ आ गया, यहाँ पे देखिए इसका जो है प्रॉपर्टी बार है। और यहाँ से अगर देखते हैं तो आप क्या हुआ कि टाइमलाइन यहाँ से गायब हो गया और ये नीचे दिख रहा है। देखिए यहाँ पे ये टाइमलाइन यहाँ पे आ गया। और इसको आप मैनुअली तरीके से जहाँ भी ले जाना चाहते हैं वहाँ पे आप ले जा सकते हैं। और बेशक यहाँ पे सिर्फ इसी पैनल को नहीं, अगर आप चाहते हैं इस पैनल को भी हटा के रखना तो आप देखिए ड्रैग करके रख सकते हैं। तो ये पैनल जो है आप ड्रैग करके बाहर कर सकते हैं। इसी टाइप से इसको भी आप चाहते हैं ड्रैग करके बाहर करना, बाहर कर सकते हैं और अपने हिसाब से यहाँ पे इसको सेट कर सकते हैं। देखिए जिसको भी जहाँ पे ले जाना है आप यहाँ पे ले जा सकते हैं, आप देख सकते हैं इस टाइप से। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, आप यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ भी है और आप चाहते हैं अपना पैनल बनाना तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जाते हैं बेसिक पे क्लिक करते हैं। बेसिक पे क्लिक करने के बाद आपके पास क्या होता है, सभी जो यहाँ पे एसेंशियल वाला शुरू में देखे थे वही चीज़ है, लेकिन अगर देखते हैं टूल बार जो है यहाँ पे कम हो जाता है, इसमें इतना ही डिफरेंट है, बाकी सभी जो है सेम रहता है। इसी टाइप से हम अगर बात करते हैं यहाँ पे क्लासिक पे, क्लासिक करने के बाद क्या होता है, देखिए कुछ इस टाइप से क्लासिक लुक जो है, यहाँ से प्रॉपर्टी बार जो है वो यहाँ से गायब हो गया, सिर्फ एनिमेशन के लिए जो यहाँ पे टाइमलाइन है और यहाँ पे टूल बार दिया हुआ है। अब जाते हैं हम डब में, डबिंग करते हैं। जैसे मतलब देखिए यहाँ पे कुछ इस टाइप, यहाँ पे हमको क्या होता है कि यहाँ पे सब कुछ बना हुआ है, सिर्फ हमको डब करना है, तो आपको इस टाइप से पैनल मिल जाएगा।
यहाँ पे डिजाइनर मोड में, जिसको कि हम सिर्फ डिजाइन करना है, यहाँ पे एनिमेशन से हमको मतलब है कैरेक्टर को डिजाइन करना है। इसी टाइप से यहाँ पे डेवलपर मोड है। डेवलपर में क्या होता है, देखिए यहाँ पे बहुत सारा बटन आपको दिख जाता है, क्योंकि वेबसाइट डिजाइन के लिए ये जो है सॉफ्टवेयर बना हुआ है। उसमें भी आप वेबसाइट को क्रिएट कर सकते हैं, या तो आपको प्रेजेंटेशन कहीं पे शो करना, वहाँ पे भी इस टाइप का बटन का यूज किया जाता है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे एसेंशियल दिया हुआ, जबकि मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये जो होता है एसेंशियल। आप देखिए जो हमने पहले दिखाए थे सेम एज it is ये बन गया है। तो हम जो है कोई भी सॉफ्टवेयर खोलते हैं तो वो एसेंशियल मोड में ही रहता है। और यहाँ पे एक और मोड दिया हुआ है, वो स्मॉल स्क्रीन, कि जो भी है वो सब जो है छोटा हो गया और हमारा स्क्रीन जो है वो बड़ा हो गया। तो इस टाइप से जो है इसका यूज किया जाता है। और अगर मान लीजिए हमने ये सब अपने तरीके से रख दिए, लेकिन हमको जो है अपना कस्टमाइज चाहिए, तो वो हम कैसे क्रिएट करते हैं। सबसे पहले हमें क्या देखना पड़ेगा कि हमारा कौन सा एलिमेंट कहाँ रखना है, वो हमें डिसाइड करना होगा। तो हम क्या करते हैं, मान लीजिए हमारा जो ये टूल बार है हमको यहाँ पे नहीं चाहिए, तो इसको हम ड्रैग करके यहाँ से हटा दिए, ये यहाँ पे आ गया। और जो है ये टाइमलाइन जो है, टाइमलाइन नीचे नहीं हमको ऊपर चाहिए, तो ऐसे ड्रैग करके और यहाँ पे जब लेके आएंगे आप देखिएगा एक ब्लू कलर का पट्टी बन जाता है और उसको आप इसमें छोड़ देंगे तो वो वहाँ सेट हो जाता है। आप देख सकते हैं इसका टाइमलाइन जो है ऊपर आ गया है। अब जो इस टाइप का जो पैनल है प्रॉपर्टी बार, इसको ड्रैग करके हम बाहर कर लेते हैं और इसको हमको चाहिए इस तरफ, यहाँ पे देखिए आ गया। अब जो ये टूल बार है ये हमको इधर चाहिए इस टाइप से यहाँ पर, और इसको मैं चाहूँ तो इसको छोटा कर लेते हैं इस टाइप से। अब देख सकते हैं हमारा जो है कुछ इस टाइप का पैनल तैयार हो गया। हम इसको चाहें तो हम सेव करके रख सकते हैं, जब भी हम दूसरे प्रोजेक्ट या तीसरे प्रोजेक्ट में काम करते हैं तो वहाँ पे ये जो है ऑप्शन मिल जाए। तो आप देख सकते हैं इस टाइप से हमने जो है इसको मॉडिफाई कर दिए हैं और ये ऑटोमेटिक जो है सेव भी हो गया है। यहाँ पे देखिए ये वन नाम से सेव हो गया है। और इसको अगर चाहते हैं फिर से जो है जैसा था वैसा ही बन जाए तो हमें क्या करना पड़ेगा, विंडो में जाएंगे, यहाँ पे वर्क स्पेस और रीसेट स्मॉल स्क्रीन, तो फिर से वो जैसा था पहले जैसा बन जाएगा। तो दोस्तों इस टाइप से जो है इसके जो है इंटरफेस वर्क करता है। तो आशा करता हूँ ये जो है इंटरफेस के बारे में आपको डिटेल से समझ आ जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए thank you.